जय हिंद। Study basera के नए वीडियो में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा। बेल आइकन को भी क्लिक कर लीजिएगा जिससे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास हमेशा समय पर पहुंचता रहेगा और शेयर भी जरूर करते चलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न है, शब्द bull, B U double L, B U double L, bull और big, B I G, big, big का संबंध किस व्यापार से जुड़ा हुआ है? ये जो शब्द है, दोनों शब्द बुल और बिग किस व्यापार क्षेत्र से जुड़ा हुआ है? ऑप्शन ए बैंकिंग, ऑप्शन बी विदेशी व्यापार, ऑप्शन सी शेयर बाजार, ऑप्शन डी वास्तु निर्माण, वस्तु निर्माण। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी शेयर मार्केट से यह जुड़ा हुआ है, शेयर बाजार से। बुक और बिल, सॉरी बुल और बिग, ये दोनों शब्द जो है शेयर बाजार से जुड़ा हुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फटाफट क्वेश्चन आज देखते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में यह व्यवस्था है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा, मातृभाषा में शिक्षा की पर्याप्त सुविधाओं की व्यवस्था करने का प्रयास करेगा? बहुत ही बड़ा सा प्रश्न है। चलिए तो इसका ऑप्शन जो है नेक्स्ट पेज पे देखेंगे। तो किस अनुच्छेद के तहत राज्य, राज्य द्वारा मातृभाषा में शिक्षा की व्यवस्था करने का प्रावधान है? तो इसका ऑप्शन नेक्स्ट पेज पे है। अनुच्छेद तीन सौ उनचास, अनुच्छेद तीन सौ पचास, अनुच्छेद तीन सौ पचास ए, अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी अनुच्छेद तीन सौ पचास ए, या फिर क भी हो सकता है, तीन सौ पचास क भी ऑप्शन में हो सकता है हिंदी वाले के लिए, तीन सौ पचास क इस तरह से भी ऑप्शन में हो सकता है, तीन सौ पचास क या भी तीन सौ पचास ए, ये सही जवाब हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे? माने मैं यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि मैग्सेसे पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? तो option A Kiran Bedi, option B Indira Gandhi, option C Nek Chand Saini, option D Vinoba Bhave. तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी विनोबा भावे पहले भारतीय हैं जिन्हें कि मैग्सेसे पुरस्कार मिला था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यहां से मदद भी पहुंचा सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह का पिता था। इस प्रश्न इस तरह से बनता है, कौन था कुछ नहीं लिखेगा, सीधा सिंपल से लिख देगा, इस तरह से ही प्रश्न रहता है। ऑप्शन ए अकबर शाह प्रथम, option B Aurangzeb, option C Akbar Shah द्वितीय, ऑप्शन डी शाह आलम द्वितीय। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी अकबर शाह द्वितीय। अकबर शाह द्वितीय, बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह यहाँ लिखा हुआ है ना शॉर्ट में, शॉर्ट में भी नाम रहता है, तो बहादुर शाह जफर जो कि अंतिम मुगल सम्राट था, तो उसके पिता अकबर शाह द्वितीय थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन राजधानी बनाया था?
Option A Canning, option B Elgin, option C Curzon, option D Lytton. तो इस प्रकार सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए कैनिंग। कैनिंग के समय इलाहाबाद को आपातकालीन राजधानी बनाया गया था। प्रश्न यहाँ से यह भी बनता है कि किस शहर को आपातकालीन राजधानी बनाया गया था। पहले तो कोलकाता थी, उसका दिल्ली बनी थी, तो एक दिन के लिए आपातकालीन राजधानी किसे बनाया गया था? तो आंसर हो जाता है इलाहाबाद। ये प्रश्न बनता है। अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर भी करते चलिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए, किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर अनुनय, अनुनय, विनय और विरोध की राजनीति का दोष लगाया था? किसने ऐसा ब्लेम, ब्लेमिश किसने किया था? Option A Bal Gangadhar Tilak, option B Lala Lajpat Rai, option C Bhagat Singh, option D Mohammad Ali Jinnah. तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए बाल गंगाधर तिलक ने आरोप लगाया था राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पर कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कैसी राजनीति करती है, तो अनुनय, विनय और विरोध की राजनीति करती है। अनुनय करती है, विनय करती है, फिर विरोध करती है। इस तरह का आरोप लगाया था बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक जी का उपनाम क्या है? तो लोकमान्य। इनका उपनाम क्या है? लोकमान्य। पूरा नाम बन जाता है लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। यहाँ और एक प्रश्न बन जाता है, पिछले प्रश्न से इंपॉर्टेंट प्रश्न और भी बनता है, यहाँ छूट गया, जो लॉर्ड कैनिंग के बारे में उन्होंने समझा था, इलाहाबाद को राजधानी बनाया था इसके समय में। अगर कैनिंग ने इलाहाबाद को आपातकालीन राजधानी बनाया था तो कैनिंग कौन था? तो कैनिंग जो है भा, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल, भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो कैनिंग था। और प्रथम वायसराय, ब्रिटिश के समय में प्रथम वायसराय, फर्स्ट वायसराय कौन था? तो कैनिंग ही था, ये ध्यान रखिएगा। और ये अठारह सौ सत्तावन में इसे इलाहाबाद को राजधानी बनाया गया था। तो प्रश्न यहाँ से और एक बनता है कि भारत के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय ब्रिटिश का प्रधानमंत्री कौन था? ब्रिटिश का प्रधानमंत्री कौन था? ये प्रश्न यहाँ से भी बनता है। अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश का प्रधानमंत्री कौन था? तो पाम स्टर्न, ये प्रश्न बनते, आंसर हो जाता है पाम स्टर्न। ब्रिटिश का प्रधानमंत्री उस समय यह था, पाम स्टर्न। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनता है। चलिए अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। नेक्स्ट है 1920-22 के असहयोग आंदोलन का मुख्य प्रतिफल क्या था? यानी कि 1920-22 में जो असहयोग आंदोलन हुआ था उसका मुख्य प्रतिफल, मुख्य रिजल्ट क्या था? तो आउटकम बाहर जो रिजल्ट क्या था? तो ऑप्शन ए हिंदू मुस्लिम एकता, ऑप्शन बी भारतीय राष्ट्र कांग्रेस में विभाजन, ऑप्शन सी चौरी चौरा कांड, ऑप्शन डी मुस्लिम लीग की स्थापना। इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए सही जवाब होगा, हिंदू मुस्लिम एकता। इसका जो मुख्य जो प्रतिफल था, मुख्य आउटकम था, मुख्य रिजल्ट, मेन रिजल्ट था इसका, तो हिंदू मुस्लिम एकता दोनों एक, एक हो गया था। ये दोनों उस समय से ही हिंदू मुस्लिम दोनों एक होकर अंग्रेजों के विरुद्ध में आंदोलन शुरू कर दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
लोकसभा तथा राज्यसभा में संयुक्त अधिवेशन का सभापतित्व कौन करता है? ऑप्शन ए राज्यसभा अध्यक्ष, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष, ऑप्शन डी प्रधानमंत्री। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा अध्यक्ष दोनों ही लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष कहते हैं, जिन्हें कि लोकसभा अध्यक्ष को और किस नाम से जानते हैं हम लोग? स्पीकर, स्पीकर के नाम से भी जानते हैं। तो स्पीकर का ऑप्शन में स्पीकर हो सकता है या लोकसभा अध्यक्ष भी रह सकता है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक कौन है? तो ऑप्शन है पीएनबी यानी कि Punjab National Bank, option B SBI यानी कि State Bank of India, option C ICICI, option D UBI यानी कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया। इस प्रकार सही जवाब हो जाएगा option B SBI, State Bank of India Bharat का सबसे बड़ा व्यापारिक बैंक है। चलिए next question, question number ten, question number ten है, विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ है? ऑप्शन है Doha, option B New York, option C Rome, option D Geneva. तो इस प्रकार सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी जिनेवा में है विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय। क्वेश्चन नंबर इलेवन, कीटों का मुख्य लक्षण क्या है? यानी इंसेक्ट को हम लोग किस तरह से पहचानेंगे, उसके इंसेक्ट की श्रेणी में रखेंगे, क्या उसका लक्षण है, क्या उसका कैरेक्टरिस्टिक्स है? ऑप्शन ए दो जोड़ी पंख, ऑप्शन बी तीन जोड़ी टांगे, ऑप्शन सी लंबा उदर, ऑप्शन डी संयुक्त नेत्र। तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी तीन जोड़ी टांगे होनी चाहिए, तीन जोड़ी टांगे होनी चाहिए। तो इससे हम लोग इंसेक्ट कहेंगे, इंसेक्ट की श्रेणी में, तब इसे हम लोग इंसेक्ट की श्रेणी में रखेंगे। क्लियर है? चलिए और कुछ है नहीं है, आज के लिए इतना ही। सेशन कैसा रहा कमेंट सेक्शन में विचार जरूर रखिएगा, और आप सबकी सफलता की मंगल कामना के साथ मिलते हैं फिर नए वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, धन्यवाद, जय हिंद।